जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, आयनिक साम्यावस्था का आज हम लोग अगला वीडियो लेके आए हैं जिसमें हम लोग जानेंगे बफर विलयन के बारे में। बच्चों, आपके सामने तीन बीकर रखे हैं, बीकर एक, बीकर दो, बीकर तीन। बीकर एक में हमने जल लिया है, बीकर दो में हमने जल लिया है, बीकर तीन में हमने एक विलयन लिया हुआ है। आप देख सकते हैं बीकर एक में हमने अम्ल की कुछ बूंदें डाली, इसी प्रकार बीकर दो में हमने क्षार की कुछ बूंदें डाली, और यहाँ पे जो हमने बीकर तीन में विलयन लिया हुआ है इसमें बारी बारी से अम्ल की कुछ बूंदें भी डाल सकते हैं या फिर आप क्षार की कुछ बूंदें भी डाल सकते हैं। सर परिणाम क्या होगा? परिणाम आइए देख लेते हैं। परिणाम ये हुआ कि पहले बीकर के जल में जब आपने अम्ल की दो या तीन या एक बूंद भी अगर डालते हैं तो यह जल जो है अम्लीय प्रकृति वाला हो जाता है, इसकी पीएच का मान सात से कम हो जाएगा। इसी प्रकार बीकर दो के जल में अगर आप क्षार की कुछ बूंदे एक या दो या तीन बूंदे डालते हैं तो यह जल क्षारीय हो जाएगा, अर्थात इसकी पीएच का मान सात से ज्यादा हो जाएगा। लेकिन बीकर तीन के विलयन में अगर आप अम्ल की कुछ बूंदें डालें या फिर क्षार की कुछ बूंदें डालें, इस विलयन की पीएच के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। क्या ये आपको स्पष्ट है? तो सर बफर विलयन के बारे में बताइए, क्या ये अम्लीय क्षारीय पीएच कर रहे हो? बेटा यही तो है हमारा बफर विलयन है। हाँ, आइए देखते हैं। ऐसा विलयन जिसमें अम्ल या क्षार की थोड़ी मात्रा मिलाने पर भी पीएच के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है, बफर विलयन कहलाता है। क्या ये आपको स्पष्ट है? सर समझ में नहीं आया। बेटा कोई भी ऐसा विलयन जिसमें आप थोड़ी मात्रा में अम्ल डालो या थोड़ी मात्रा में क्षार डालो, लेकिन उसके पीएच की वैल्यू में, पीएच के मान में कोई भी परिवर्तन, कोई भी अंतर नहीं आएगा, ऐसा विलयन कहलाता है बफर विलयन। अब सवाल ये उठता है, आप मुझे बताइए, हम अब मेरा आपसे एक सवाल है, उसके बाद ही हम लोग आगे बढ़ेंगे, कुछ आगे पढ़ेंगे। पहले ये बताइए कि क्या किसी बच्चे ने अपने दैनिक जीवन में बफर विलयन का प्रयोग किया है या फिर कहीं उसने किसी को करते हुए देखा है? बताइए बताइए, सोचिए ना, कहाँ देखा है। हम्म, मैं वेट कर रहा हूं आपके जवाब का। अब आप हंस रहे हो, अरे हंसना नहीं है, बताना है भैया, सबने देखा है, सबने यूज किया है।
याद नहीं आ रहा है? चलिए मैं याद दिलाता हूं। बेटा कुदरत ने इंसान को बनाया, जानवरों को बनाया, तो आप जानते हैं इंसान और जानवरों के शरीर में खून बहता है, रग रग में बहता है खून, क्लियर है? तो वो जो खून है वो हमारा एक प्राकृतिक बफर विलयन का उदाहरण है। हैं सर, कैसी बात कर रहे हो? हाँ बेटा, आप नमकीन खाते हो, मीठा खाते हो, तीखा खाते हो, खट्टा खाते हो, कैसा भी खा लो, कुछ भी खा लो, भरपेट खा लो या कम खा लो, आपके शरीर की जो अंदर आपके ब्लड है, खून है, वो आपके पूरे शरीर के अंगों की पीएच का मान को परिवर्तित नहीं होने देता है, उस पीएच का मान निश्चित रखता है। क्योंकि आप जानते हैं कि आपके शरीर में बहुत सारे एंजाइम, अनेक एंजाइम जो हैं वो उत्सर्जित होते हैं। अगर आपके शरीर की पीएच का मान परिवर्तित हो गया किसी भी कारण से, किसी भी खाने की वजह से, तो निश्चित है कोई भी प्राणी अगर उसके शरीर की पीएच का मान बदल जाएगा तो उसके शरीर का जो एंजाइम है वो सब अपना काम करना बंद कर देंगे और इस प्रकार उस प्राणी की मृत्यु निश्चित है। तो कुदरत ने पता था इंसान जो है वो है कमीना, कर देगा मुश्किल जीना, तो इसीलिए उसने उसके रग रग में भर दिया खून, जो है बफर विलयन का उदाहरण। इस प्रकार मानव सुरक्षित रहता है। अब बात करते हैं बफर विलयनों की आवश्यकता। सर क्यों पढ़ने चाहिए हमको बफर विलयन? विश्लेषणात्मक रसायन के अंतर्गत विभिन्न समूहों के तत्वों की जांच में बफर विलयनों की आवश्यकता पड़ती है। क्या कभी किसी बच्चे ने केमिस्ट्री लैब में जाके प्रैक्टिकल किया? अब देखो मेरा सवाल सुनते ही हंसने लगते हैं, किसी ने तो किया होगा। याद करो जब सर ने, मैडम ने आपको कागज में एक पुड़िया बना के दी होगी, टेस्ट ट्यूब दी होगी और कहा होगा कि जाओ आज मूलक की पहचान करो कि जो आपको दिया है पुड़िया में वो अम्लीय मूलक है या क्षारीय मूलक है। याद आया? बिल्कुल सही। वहीं पर इनकी जांच की जाती है बफर विलयनों के द्वारा। दूसरा है बच्चों, विभिन्न उद्योगों में बफर विलयनों की आवश्यकता होती है, जैसे कागज की कोई फैक्ट्री है, कागज उद्योग है, रंजक या डाई जो हम लोग कलर यूज करते हैं उनके बनाने में, पेंट के बनाने में, दवाई के बनाने में, डेयरी, आपने देखा है जो आप खाते हैं चीज है ना, मक्खन, घी है ना, और क्रीम, बेटा बहुत सारे ऐसे दूध के बने हुए उत्पाद होते हैं जहां पर बफर विलयनों की आवश्यकता पड़ती है। उसी प्रकार कृषि उत्पादन में भी बफर विलयनों का प्रयोग किया जाता है। खाद्य सामग्री के संरक्षण में, और ये तीसरा और अत्यंत महत्वपूर्ण है जो हर बच्चे ने दैनिक जीवन में देखा होगा। आप देखिए बाजार में जब आप जाते हैं, जो भी खाने की चीज डब्बे या पैकेट में बंद होके आती है उन सब में बफर का प्रयोग किया जाता है ताकि वो चीजें लंबे समय तक दुकान में सुरक्षित रहें। क्या ये आपको स्पष्ट है? अब लेते हैं बच्चों आदर्श बफर विलयन के लक्षण। सर बफर विलयन कैसा होना चाहिए? तो कुछ कंडीशन है वो जरूर पूरी करना चाहिए आपका विलयन, तभी बनेगा वो आइडियल या आदर्श बफर विलयन। बताओ ना, तो देख लेते हैं आइए। पीएच का मान निश्चित या आरक्षित रहना चाहिए। बच्चों आपका जो बफर विलयन है उसकी पीएच किसी भी हालात में बदलनी नहीं चाहिए। अगर कोई गलती से उसके अंदर अम्ल या क्षार मिला दे थोड़ी मात्रा में, अब ये मत करना कि सर पूरी बोतल ही मिला दूंगा मैं तो, है ना, बदल दूंगा, अरे नहीं नहीं भैया, थोड़ी मात्रा में गलती से है ना, जैसे एक दो बूंद डाल देते हैं, तो अगर थोड़ी मात्रा में अम्ल या क्षार आप ऐसे विलयन में मिलाते हैं तो उसका पीएच का मान बदलना नहीं चाहिए, वो फिक्स रहना चाहिए, निश्चित रहना चाहिए। और बच्चों दूसरा है हमारा कि अगर आपका बफर विलयन लंबे समय तक रखा रहता है, मान लीजिए आप केमिस्ट्री लैब में हैं, अब आपका पहला बैच आया और अभी लॉकडाउन हो गया कोरोना की वजह से, तीन महीने पहले हमने उसको खोला था लैब में, और अब आप लॉकडाउन के बाद अगस्त में जाते हैं लैब में मान लीजिए और प्रैक्टिकल आपको कराते हैं, तो लगभग तीन चार महीने बाद वो प्रयोग होगा, तो पता चला कि सर उसकी पीएच का मान तो बदल गया, तो ऐसा बफर विलयन आदर्श नहीं कहलाएगा। एक आदर्श बफर विलयन वो होता है जो लंबे समय अवधि तक रखा भी जाए तो भी उसके पीएच का मान ना बदले। क्या ये आपको स्पष्ट है? सर मुझे तो टेंशन हो रही है। काहे की टेंशन, जब आ गया है Chemistry Junction. तो बच्चों आज हमने जाना बफर विलयन क्या होता है, बफर विलयनों की आवश्यकता कहां पड़ती है और आदर्श बफर विलयन के क्या गुणधर्म होते हैं, कैसे उनकी हम लोग पहचान कर सकते हैं। उम्मीद है ये आपको स्पष्ट हुआ होगा। अगले वीडियो में हम लोग लेके आएंगे बफर विलयन कैसे बनाते हैं और कितने प्रकार के होते हैं।